प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई दिल्ली के pragati maidan में तैयार हुए भव्य ITPO कॉम्प्लेक्स के हवन और पूजन कार्यक्रम में शामिल हुए और आज शाम साढ़े छह बजे वो इसका उद्घाटन करेंगे। हवन और पूजन के बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने कॉम्प्लेक्स तैयार करने में जुटे श्रमिकों से मुलाकात कर उन्हें सम्मानित किया। केंद्र सरकार ने pragati maidan को नया रूप देने के लिए लगभग 2700 करोड़ रुपए की लागत के प्रोजेक्ट को मंजूरी दी थी। आईटीपीओ का नया कॉम्प्लेक्स आने वाले सितंबर में G20 के शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। आईटीपीओ का नया कॉम्प्लेक्स दुनिया के शीर्ष 10 कन्वेंशन सेंटर्स में से होगा, जो जर्मनी के हैनोवर और चीन के शंघाई जैसे विख्यात कन्वेंशन सेंटर को टक्कर देगा।